नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षाप्रवाह में। दोस्तों, ये वीडियो है ट्वेल्थ क्लास के PAINTING सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स के लिए और इस वीडियो में वो पढ़ेंगे उनका चैप्टर नंबर थर्टीन, समकालीन आधुनिक भारतीय कलाकारों के छापा चित्र में उनका नेक्स्ट छापा चित्र जिसका नाम है दीवारों से सरोकार, इंग्लिश में जिसको बोला जाएगा ऑफ वॉल्स, और इसके छापाकार का नाम है anupam_sud। तो शुरू करते हैं वीडियो। ध्यान से देखेंगे, ये है चित्र जिसका नाम है ऑफ वॉल्स या फिर दीवारों से सरोकार। चित्र को ध्यान से देखने पर इसमें एक महिला आकृति हमें दिखती हुई नजर आती है। तो इस महिला आकृति ने सफ़ेद परिधान पहना हुआ है और इसका चेहरा जो है वो नहीं दिखाया है चित्रकार ने, और साथ ही में एक व्यक्ति है जिसके पैर यहाँ पर चित्रकार ने चित्रित किए हैं सिर्फ पूरे बॉडी में से। तो चित्र को देखकर ऐसा लगता है कि ये उस व्यक्ति का मृत शरीर है और ये जो महिला यहाँ पर बैठी हुई है ये इस व्यक्ति की पत्नी है। इसने सफ़ेद कपड़े यानी कि पति की मृत्यु के बाद जिस तरह से हमारी संस्कृति में परिधान है सफ़ेद वस्त्र पहनने का, तो ये विधवा के पहनावे को पहनकर यहाँ पर बैठी हुई है। और चेहरा नहीं दिखाने का मतलब यहाँ पर चित्रकार का ये हो सकता है कि वो जैसे कि हमारी हिंदू सभ्यता में माना जाता है कि पति की मृत्यु के बाद जो पत्नी होती है उसका लगभग पूरा का पूरा अस्तित्व ही जैसे ख़त्म हो जाता है। तो इस वजह से चित्रकार ने महिला के चेहरे पर डिटेलिंग नहीं की है, अस्तित्व विहीन सी उस महिला को यहाँ पर चित्रकार ने चित्रित किया है। साथ ही पीछे जो कच्ची ईंटों की दीवार है उस दीवार पर कुछ चित्र चित्रकार ने बनाए हैं। तो उसको देख करके ऐसा लगता है कि महिला अपनी पुरानी स्मृतियों को याद कर रही है और एक चलचित्र सा पीछे उस दीवार पर चलता प्रतीत हो रहा है। पूरा का पूरा जो चित्र है वो लगभग काले और सफ़ेद रंग के संयोजन से यहाँ पर बनाया गया है। इस चित्र की बाकी डिटेल हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो चित्र का नाम है दीवारों से सरोकार, आप लोगों को पता ही चल गया होगा। चित्रकार हैं anupam_sud। कागज पर ये चित्र बनाया गया है और इसका समय है उन्नीस सौ बयासी ईस्वी। समकालीन आधुनिक काल का ये चित्र है और लिथोग्राफ टेक्निक से बनाया गया है। लिथोग्राफ बेटा एक लिथो एक पत्थर होता है जो छापा कला में प्रयोग लाया जाता है, पहले उस पर उत्कीर्ण किया जाता है चित्र जो बनाया जा रहा है। और ये वाला चित्र भी आपका राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। इस चित्र के बारे में अगर हम पढ़ते हैं तो anupam_sud ने उन्नीस सौ बयासी में लिथोग्राफ विधि से और फोटोग्राफिक प्रतिबिंब यानी कि जो दीवार पर पीछे आपको दिख रहा है ना, वो फोटोग्राफिक प्रतिबिंब का दिख रहा है, तो उसके मिश्रण से इस चित्र को बनाया है anupam_sud ने। और इस चित्र में जिस महिला को आप देखते हैं विधवा के परंपरागत सफ़ेद लिबास में, उसकी मुद्रा इन्होंने करुण मुद्रा बनाई है और उसके आगे उसका मृत पति के शरीर का केवल पैरों वाला भाग चित्रकार ने दिखाया है। पीछे की ईंटों की दीवार पर सफ़ेद रंग से जीवंत क्रियाओं के चित्र बने हुए हैं जो उसे याद दिलाते हैं कि एक समय था। उसे याद दिलाते हैं से मतलब उस महिला को याद दिलाते हैं कि एक समय था जब वह भी इन क्रियाओं का हिस्सा हुआ करती थी। उसके चेहरे को काले रंग से दिखाया गया है जो उसके अस्तित्व विहीन होने को दर्शाता है। अतः सामाजिक रूप से अब वह भी अपने पति की तरह मृत समान ही है। इस चित्र में कलाकार ने उस सच्चाई को उजागर किया है जो एक स्त्री के जीवन की विडंबना है। तो ये था इस चित्र के बारे में थोड़ी सी जानकारी। अब जान लेते हैं कि anupam_sud कौन थे। तो anupam_sud का जन्म दोस्तों 1944 ईस्वी में हुआ, पंजाब के होशियारपुर जिले में हुआ। इन्होंने दिल्ली के कॉलेज ऑफ आर्ट नई दिल्ली से डिप्लोमा लेने के बाद स्लेड स्कूल ऑफ लंदन से मुद्रण निर्माण की कला यानी कि छापा कला की शिक्षा ग्रहण की। इन्होंने इंटेगिलियो की कई विधा जैसे कि निक्षारण, dry point, silk screen, mezzotint व लिथोग्राफी में अनेक प्रयोग किए। इनका रंगीन इंटेगिलियो प्रिंट जिसका नाम है ऑटम, ऐसी कृति है जिसमें चेहरे पर चिंता के भाव प्रखर होते हैं। भाव भंगिमाओं से परिपूर्ण anupam_sud की रचनाओं में एडम और ईव तथा पुरुष और प्रकृति बहुत महत्वपूर्ण है। फोटो मैकेनिकल प्रक्रियाओं पर आधारित इनका जो प्रिंट है डायलॉग सीरीज में दिए गए हैं। कला क्षेत्र में इनके योगदान के लिए 1975 ईस्वी में राष्ट्रपति ने इन्हें सोने की पट्टिका पुरस्कार से भी सम्मानित किया है। ये जो कलाकार हैं ये आज भी कला के प्रति क्रियाशील हैं। तो देखा दोस्तों, ये हैं समकालीन आर्टिस्ट जो आज भी अपनी कला से हम सबको लाभान्वित कर रहे हैं। तो बेटा ये हमने पढ़ा है आज anupam_sud और उनका चित्र दीवारों से सरोकार। आशा करती हूँ बेटा आपको अच्छे से समझ आया होगा। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को ज़रूर बोलें कि वो भी इस वीडियो को देखें। चैनल भी ज़रूर सब्सक्राइब करें और इसके बाद मैं लेकर आने वाली हूँ आपका इस चैप्टर से लास्ट छापा चित्र और चित्रकार।